हलो बच्चों ये क्लास थर्ड हिंदी व्याकरण की क्लास है इसमें हम पिये त्रीक आपको सेकंड चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर बारा अवकारी शब्द या अव्य के विशे में हम आपको आज बताएंगे कि अवकारी अव्य शब्द क्या होता है और इसकी परिवासा क्या होती है आपने संग्या सर्वनाम विशेशर क्रिया आदि के समंद में हमने आपको जानकारी दी ये चैप्टर हमने आपको पढ़ाए कि संग्या क्या है सर्वनाम क्या है, विशेशर क्या है, क्रिया क्या है अब हम पढ़ेंगे अव्य इस अध्रयाय में अव्य शब्द के बारे में बताया जाएगा जिसनके रूप, लिंग, वचन, काल, कारण कोई परिवर्थन नहीं होता है उन्हें हम अव्यया अविकारी शब्द कहते हैं जैसे है मैं आज महां जाओंगा सोहन और मैं घनिष्ट मित्र हैं यानि कि उप्यूक्त वाक्तियों से ये इसपष्ट होता है कि आज महां और के साथ वाह अव्यय है इन शब्दों का रूप नहीं बदलता है अर्थात इन पर लिंग, वचन, कारक, काल किसी भी चीज का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है तो हम सबसे पहले देखेंगे कि अव्यया अविकारी शब्द किसे कहते हैं इसकी परिभासा को देखेंगे सबसे पहले है कि जिन सब्दों में लिंग, वचन, काल, कारक, आधी के कारण कोई विकार नहीं होता है यानि कि परिवर्तर नहीं होता है वो जैसा है वैसा ही रहेगा उन पे कीन वाक्यों में किसी भी चीज का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है उन्हें हम अव्य या अविकारी शब्द कहते हैं और इनके विभाजन के बारे में हम जानते हैं कि अव्वे को हम कितने भागों में विभाजित कर सकते हैं जिनके चाहे आप भेद कहिए या उनको विभाजित करना कहिए प्रकार कहिए तो अव्वे को हम चार भागों में विभाजित करेंगे सबसे पहले हैं क्रिया विशेशर फिर है संबंद बोधग फिर है सामुच वोधग और फिर है विश्मेबोधग तो आईए सबसे पहले हम क्रिया विशेशर के संबंद के बारे में जानेंगे कि इसकी परिवासा क्या होती है क्रिया विसेसर में जो सब्द है वो क्या करते क्रिया की विसेस्ता बताते हैं जैसे आप पढ़ने में बहुत अच्छे हो यानि आप की विसेस्ता क्या है कि आप बहुत अच्छे हो गोड़ा तेज दोरता है यानि गोड़े की क्या विसेस्ता है कि वो तेज दोरता है तो इस में जो क्रिया का गी जा रही है कि संबंद बोधक कहते हैं संबंद बोधक पर किसे कहते हैं संग्या न सरवनाम के साथ अकर उनका संबंद वाकि के दूसरे संबंद जोडते हैं जैसे और सबद लग तो वैसे उसका सममंदन जुड़ता है जीसे राम और श्याम राम में और लगा दिया तो स्याम आ गया यहनी कि दोनों में जोड़ रहा है कि इंगे किसी किसी परामर्श की अपेक्षा बनी रहती है जैसे नहां धोलो और खाना खालो माने कहा कि आज मुझे घर पर ही रहना है तो इनमें क्या है इनमें क्या है कि उपवाक्यों के साथ इनका समंद जुड़ता है और फिर क्या होता है इहें हम सामुच्य बोधक कहते हैं सामुच्य बोधक कहते हैं अब आता है हमारा सामुच्य बोधक में क्या होता है कि दो सब्ध वाक्यांसों या वाक्यों को आपस में जोड़ते हैं जैसे है हमारा है तुम जाते हो यह मैं जाओं यानि कि मैं आप के घर गया पर आप नहीं थे इसमें क्या है पर है या है तो है आद़ी जो उप वाकिय है इनको क्या है जोड़ने का काम कर रहे हैं तो इसलिए यहां पर क्या होगा सामुच्य बोधक होगा अब यहां पर आता है विश्मय बोधक विश्मय बोधक में क्या होता है कि जो अव्यशब्द विश्मय हर्ज सोक घ्रणा इसको प्रगट करते हैं उसे हम विश्मय बोधक कहते हैं में आश्यर जिसमें प्रगट हो उसे हम विश्मय बोधक कहते हैं अ आप आप आपने इसे काम कर लिए जैसे कोई भी कारें हमको कठीन लग रहा है हम नहीं कर पाते कारें को दूसरा के र्यक्ति करता तो इसमें अश्च प्रग्ट है कैसे किया तो उसके हमने आश्चे विश्मय बद बहुत आते हैं किया है कि विश्मय विश्म्य आदभ वोड़क कहते हैं, के बहुते हैं कि में लिइवीशन को एक अब इसमें देखते हैं कि हम क्याथ अब व्यूसरे करे, क्या हमको बताया गया है सबसे पहले आता है रीति वाचक जो सब्द क्रिया की रीति या विधि के बारे में बताते हैं यानि कि हमाई परंपराओं के बारे में बताते हैं हमाई संस्कृत के बारे में बताते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं रीति वाचक क्रिया विसेसर कहते हैं जैसे है घड़ी धीरे धीरे चल रही है, रगू ध्यान पूर्वक पढ़ रहा है, ये इसके उदारन है, कुट्ता तेज दोड रहा है, तो यानि कि इसमें घड़ी का धीरे धीरे चलना उसकी विदी के बारें बतायागा, कि घड़ी धीरे चल रही है, राम ध्यान पूर्वक पढ़ रहा है यानि कि इसमें राम की जो विधी बताई गई तरीका बताया गई रीती बताई गई वह ध्यान पूर्वक उसका पढ़ना तो इसमें क्या है क्रिया विशेशर है अब आते हैं इस्थान वाचक में इस्थान वाचक में के जो सद्ध क्रिया के इस्थान का बोध कराते हैं जो सद्ध क्रिया के इस्थान का बोद कराते हैं उन्हें हम इस्थान वाचक कहते हैं क्रिया विशेशर कहते हैं अब जैसे यहां हम कुसलता पूर्वक हैं यानि इस्थान के बारे में कि हम जहां भी हैं उस इस्थान पे हम कुसल पूर्वक हैं ठीक हैं धर्म की सर् विजय हो यानि कि धर्म जहां भी जो भी धर्म है जैसा भी है उसकी सदय भी विजय हो फिर आता है काल वाचक में क्या होता है जो कि जो सद्ध क्रिया के काल या समय कबोद कराते हैं यानि काल या समय कबोद हमने आपको काल पढ़ाया था पढ़ाया है उसमें हम क्या पढ़ाया हमने भूत पढ़ाया वर्तवान पढ़ाया भविश्य पढ़ाया भूत जो बीच चुका है वर्तवान जो चल रहा है और भविश्य यानि कि जो आने वाला है यह हमारे तीन प्रक आते हैं उन्हें हम क्रिया विशेश काल वाचक क्रिया विशेश कहते हैं जिस काल में जो काम किया जाएगा जैसे देवदत परसु आएगा यानि परसु अभी उसका निश्चित नहीं है भविश्य के लिए है कि वह कब आएगा परसु के लिए बतायागा कि यानि वह आएग गया तो यह हमारा काल वाचक क्रिया विसेसर हुआ अब आते हैं कि अजसितिक क्रिया की मात्रा यह पर्माड के बारे में बताते हैं कि मात्रा में कौन सी वस्तु नहीं को है तो तो उनको दुकानदार जो है वो तौल के ही देता है उसका पर्मार करके देता है कि आप एक किलो ले रहे हो चीज की दो किलो ले रहे हो कि कितनी ले रहे हो तो उसी चीज के बारे बताए कि जो शर्द क्रिया की मात्रा या पर्मार के बताएं उन्हें हम पर्मार वाचक क्रिय विशेशार कहते हैं जैसे कम बोलू अधिक उप जाओ मंगाल में पटसन बहुत होता है तो यह कि इसके उदारण है और बच्चों इस चैप्टर को ध्यान से देखिएगा है चैप्टर आपका पूरा होता है और इस बहुत ही ध्यान से पढ़ना है कि इसमें हमको क्या बताया गया है और इसके प्रशन उत्तर आप अपनी कॉपी पैद करेंगे और जो एक्सरसाइज है उसको केवल बुक में ही फिल करेंगे